वह कल से सो रहा है। इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को इंग्लिश में translate करते हैं। दोस्तों, जब हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ से रहा है करके आता है, जिसे मतलब कि सेंटेंस के अंत में रहा है, है और उसमें कुछ समय बताया गया हो और इसमें समय बताया गया है कल से, तो ऐसे sentence present perfect continuous tense का सेंटेंस होता है और ये अफर्मेटिव है। तो presentperfectcontinuous के अफर्मेटिव सेंटेंसेज को इंग्लिश में translate करने का स्ट्रक्चर है। पहले लिखेंगे सब्जेक्ट वह की इंग्लिश ही, फिर ही के साथ हैज लगता है, फिर बिन लगाएंगे, फिर लिखेंगे वर्ब के साथ आईएनजी, वर्ब सो रहा है तो स्लीप के साथ आईएनजी लगाएंगे स्लीपिंग। उसके बाद हम सिंस या फॉर का प्रयोग करके सेंटेंस का टाइम बताएंगे। इसमें टाइम है कल से, तो कल से है या सुबह से या शाम से रहता है तो सिंस का प्रयोग करते हैं। तो सिंस, उसके बाद कल की इंग्लिश लिखेंगे यस्टरडे, बीते हुए कल को इंग्लिश में यस्टरडे कहते हैं। He has been sleeping since yesterday, वह कल से सो रहा है। इस सेंटेंस की इंग्लिश है he has been sleeping since yesterday. तो दोस्तों, ऐसे और भी hinditoenglishtranslation के वीडियो देखने के लिए इस चैनल के playlist में जाएं और presentperfectcontinuous tense का playlist आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। वहां पे क्लिक करके आप ऐसे बहुत सारे सेंटेंसेस का इंग्लिश translation वीडियो देख सकते हैं। Thanks for watching.